अगर आपने एक बार इस तरीके से anda curry बना लिया ना तो गारंटी है कि आप हर बार इसी तरीके से बनाना चाहोगे। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी जो है। तो चलिए, हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Aasha and welcome back to my channel. तो सबसे पहले आपको एग्स को बॉईल करने के लिए रख देना है। मैंने यहाँ दो से तीन आलू भी डाले हैं बॉईल करने के लिए साथ में। और ये देखिए, बॉईल होने के बाद आपको एग्स को छील लेना है और बर्तन में निकाल लेना है। एग और आलू दोनों को छील लीजिए और उसके बाद आपको अंडों में इस तरीके से कट्स लगा देना है। ध्यान से एक भी अंडा बचे नहीं, सब में अच्छे से कट्स लगा दीजिए या फिर आप होल भी कर सकते हैं। आपको जैसे कट मारना है उसमें मारिए, लेकिन हाँ ध्यान से सब में आपको कट्स लगाना ज़रूर है, एक भी छूटना नहीं चाहिए। उसके बाद आलू को भी अपने हिसाब से कट कर लीजिए, जो साइज़ आपको रखना है इस तरीके से कट करके निकाल लेंगे। और अब हम यहाँ पे मसाले के लिए एक मिक्सर जार में लहसुन, हरी मिर्च, अदरक और दो मीडियम साइज़ के टमाटर और सबसे ज़रूरी चीज़ एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी लेके उसे बारीक पेस्ट तैयार कर लेना है। उसके बाद हम यहाँ कढ़ाई चढ़ाएँगे। गर्म होते ही उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल डालना है और थोड़ा सा हल्दी डालेंगे कलर के लिए। उसके बाद एग्स को उसमें डाल देना है अंडों को और फ्राई कर लेना है। फ्राई का कितना करना है वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको डार्क ब्राउन करना है या लाइट ब्राउन करना है, मतलब आपको कितना फ्राई करना है ये आप अपने हिसाब से कर लीजिए। मैं यहाँ पे एकदम हल्का सा ब्राउन कर रही हूँ, ये देखिए हल्का सा फ्राई करती हूँ मैं, ज़्यादा नहीं करना है आपको। और उसके बाद इसी ऑयल में हम आलू को भी फ्राई कर लेंगे। छोटी छोटी चीज़ों से अगर सब्जी का टेस्ट बढ़ता है तो करने में क्या ही हर्ज है। आप इस तरीके से फ्राई कर लीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट इससे भी बढ़ जाएगा। आलूओं को भी थोड़ा सा बस एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लीजिए उसी ऑयल में और इन सबको हम निकाल के साइड में रख लेंगे अभी। अब चलिए तड़का डालते हैं। उसी कढ़ाई में आपको दो से तीन तेज़पत्ता, जीरा, हींग का तड़का लगाना है और उसके बाद दो मीडियम साइज़ के प्याज कट करके इसमें डाल देना है और इसको हल्का सा भूंजेंगे, बहुत डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा भूंज लेना है बस। उसके बाद जो हमने मसाला रेडी किया था ना, मिक्सर ग्राइंडर में पीसा था, वो इसमें डाल दीजिए, थोड़ा सा पानी के साथ मिक्स करके मसाले को डाल देंगे। अब हम रेगुलर मसाले इसमें डालेंगे, जैसे कि नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है ये। उसके बाद एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर। ये सब मसाले डालने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है और यहाँ पे मसालों को हमें भूंज लेना है। मसालों को ढक के लो फ्लेम पे आराम से तीन से चार मिनट भूंज लीजिए, या फिर आप देखिए जब ऑयल सेपरेट होने लगे, मतलब मसाले भून के रेडी हैं, तब तक आपको इन्हें भूंजना है।
ये देखिए, इस तरीके से मसाले भून के रेडी हैं। और हाँ गाइज़, प्लीज़ वीडियो पसंद आ रही है तो please like, comment, share and subscribe to my channel. Like करना बिल्कुल भी ना भूलें। उसके बाद इन भुने हुए मसालों में हमें सबसे पहले आलू मिक्स करना है। आलू को मिक्स कर लेंगे। थोड़ा एक मिनट तक मसालों के साथ आलू को भी भूंज लेना है। उसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। एक गिलास मैंने इसमें पानी का यूज़ किया है। आपको जैसे ग्रेवी रखना है उस हिसाब से भी आप डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें आपको एक चम्मच, एक छोटे चम्मच हाँ चिकन मसाला डाल देना है। इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा, आप ज़रूर से डालिए। उसके बाद एक बॉयल आते ही इसमें अंडे डाल देने हैं और उसके बाद अंडे डाल देने के बाद आपको ढक के सात से आठ मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे छोड़ देना है। आप देखेंगे बाद में कि कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी और लुक देखो आप कितना ज़्यादा अच्छा है और टेस्ट तो मैं आपको बता ही नहीं सकती, वो तो आप देख ही सकते हो। काश आप खा भी सकते, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता है, तो इसलिए आपको घर में ही बनाना पड़ेगा। उसके बाद इसमें फ्रेश धनिया पत्ता ज़रूर से डालें और ये देखिए ढेर सारा डालिएगा, एक मुट्ठी भर के, और मिक्स कर दीजिए अच्छे से। फ्लेम को बंद कर देंगे और आप देख सकते हैं कि हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटी anda curry recipe बनके एकदम तैयार है।